Hello Dosto, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि जो भी पंचायत सहायक हैं उन्हें ब्लॉक स्तर से एक प्रकार का कार्य दिया गया है जो पेंशन से संबंधित है, चाहे वह वृद्धा पेंशन हो या विधवा पेंशन हो, जिसे निराश्रित पेंशन भी कहते हैं, व या दिव्यांग पेंशन हो। ये तीनों पेंशन को वेरीफाई करने के लिए बोला गया है और बोला जा रहा है कि ये डिस्ट्रिक्ट लेवल से जिला अधिकारी द्वारा दिया गया है ताकि जल्द से जल्द इन पेंशनों का आधार प्रमाणीकरण कर दिया जाए, जिसके वजह से अगली किस्त न रुके। तो इसके लिए बहुत से ऐसे पंचायत सहायक हैं जिनको करने में परेशानी आ रही है, कोई कोई वेरीफाई नहीं कर पा रहा है, कोई कैसे पोर्टल पे रजिस्ट्रेशन करे, किसी का मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो मोबाइल नंबर कैसे लिंक करे, अन्य भी कई प्रकार की समस्या आ रही है। तो आज मैं आपको एक स्टेप बाय स्टेप बिल्कुल एक एक चीज़ समझा के आपको बताऊंगा कि आप किस पोर्टल पे जाएंगे और वहां से वृद्धा पेंशन या दिव्यांग पेंशन या विधवा पेंशन को आप कैसे आधार वेरिफिकेशन कर सकते हैं। तो वीडियो आप लास्ट तक जरूर देखिएगा और मेरे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को subscribe कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं।
तो जैसा कि यहाँ पर देख रहे हैं, गूगल क्रोम ओपन कर लेंगे और आप टाइप करेंगे S S P Y dash U P dot G O V dot in, तो इस पेज पर आ जाएंगे। लिंक वैसे इसका डिस्क्रिप्शन में भी हम प्रोवाइड करा देंगे। इसके बाद देख सकते हैं यहाँ पर आपको देखने को मिलता है कि पुराने आवेदक पोर्टल पर अपना मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड करते हुए स्वयं अपने आधार को ऑनलाइन सत्यापित करें। आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। तो उसके बाद में कुछ इस तरीके से आपको इंटरफेस देखने को मिलता है। एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं कि updation of mobile number existing old applications, यानी कि यहाँ पर ये बताया गया है कि आपको यहाँ पर update कर देना है अपने मोबाइल नंबर को भी, इसके साथ में आधार कार्ड को भी सत्यापन कर देना है। तो इसके लिए सबसे पहले देख सकते हैं कि सेलेक्ट पेंशन स्कीम क्लिक करेंगे। आपकी कौन सी स्कीम है, जैसे ओल्ड एज यानी कि वृद्धावस्था पेंशन, विडो पेंशन यानी विधवा पेंशन, दिव्यांग पेंशन यानी कि जो है विकलांग पेंशन, ठीक है। तो आप अपनी स्कीम को अपने हिसाब से चूज कर लेंगे। उसके बाद में बैंक अकाउंट नंबर टाइप करेंगे एंड यहाँ पर आप जो है रजिस्ट्रेशन नंबर टाइप करेंगे। एंड रजिस्ट्रेशन नंबर अगर आपको नहीं पता है तो कैसे निकालेंगे, तो हमने कल वीडियो हमने बनाई थी, वो वीडियो आप देख सकते हो, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद में एक न्यू मोबाइल नंबर टाइप कर देंगे। ये इतनी पूरी डिटेल फिल करने के बाद में यहाँ पर सेंड ओटीपी का एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पर देख लीजिए ओटीपी सेंड हो चुकी है, ओके के बटन पर क्लिक करेंगे और जो भी आपने मोबाइल नंबर यहाँ पर टाइप किया हुआ है उस पर एक ओटीपी सेंड की गई होगी, तो वही ओटीपी आप यहाँ पर फिल कर देंगे। आपको देख लेना है उस मोबाइल नंबर पर। उसके बाद में यहाँ पर ये जो कैप्चा देखने को मिल रहा है, ये कैप्चा आप यहाँ पर फिल कर देंगे। जो भी आपका कैप्चा है वो सेम टू सेम आप यहाँ पर फिल कर देंगे और उसके बाद में सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद में आपको मेन वेबसाइट पर आ जाना है और यहाँ से आप जो है अपनी जो भी स्कीम हो, जैसे वृद्धावस्था पेंशन या फिर निराश्रित महिला पेंशन या फिर विकलांग पेंशन, उसे आप चूज कर लेंगे एक बार। और चूज करने के बाद में यहाँ पर जो है आवेदक लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे।
यहाँ पर अपनी स्कीम को आप सेलेक्ट करेंगे, जो भी स्कीम हो वो सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद में रजिस्ट्रेशन आईडी टाइप करेंगे और रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर टाइप करेंगे, यानी कि जो अभी आपने रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर टाइप किया हुआ था जिस पर ओटीपी गई गई थी वही वाला मोबाइल नंबर टाइप करेंगे, क्योंकि अब आपका मोबाइल नंबर यहाँ पर रजिस्टर्ड हो चुका है। उसके बाद में सेंड ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। जो भी आपने मोबाइल नंबर फिल किया होगा उस पर ओटीपी गई है, वो ओटीपी आप यहाँ पर फिल कर देंगे और उसके बाद में ये कैप्चा आप यहाँ पर फिल करेंगे और लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। तो इस तरीके से आपके सामने पूरी डिटेल देखने को मिल जाएगी कि आवेदकर्ता डैशबोर्ड, यहाँ पर इस तरीके से आपकी पूरी आवेदकर्ता की सूचना मिलेगी। एंड यहाँ पर देख सकते हैं कि आवेदक की स्थिति यहाँ पर मिल जाएगी। तो आपका सेटअप वन भी कंप्लीट है एंड यहाँ पर सेटअप टू भी कंप्लीट है, फाइनली लॉकेड है। लेकिन यहाँ पर देख सकते हैं कि सेटअप थ्री आपका कंप्लीट नहीं है और यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है application pending for Aadhaar verification. ठीक है, तो अब आपको ये वाली प्रॉब्लम सॉल्व करनी है, यानी आपको अपने आधार कार्ड को यहाँ पर अपडेट करना है। तो इसके लिए यहाँ पर देख सकते हैं एक ऑप्शन मिलता है आधार ऑथेंटिकेशन, आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। उसके बाद में पूरी आपकी डिटेल इस तरीके से यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। ठीक है, यहाँ पर आपको आधार सत्यापन का ऑप्शन मिल जाएगा और जो भी आपके आधार कार्ड पे नाम होगा वो ऑटोमेटिक यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। जैसा कि यहाँ पर देख सकते हैं नाम जो आधार कार्ड पर अंकित हो। ठीक है, तो यहाँ पर आपका नाम वही होगा, देख सकते हैं। और उसके बाद में अब यहाँ पर आप आधार नंबर जो है टाइप करेंगे। और यहाँ पर एक चीज़ और हम दोस्तों बता देते हैं आपको, यहाँ पर लिखा हुआ है आधार सत्यापन प्रयास की संख्या तीन, यानी कि तीन बार ही आप जो प्रयास कर सकते हैं। अगर तीन बार के बाद में अगर आपने प्रयास नहीं कर पाए तो यहाँ पर क्या होता है, फिर आपको यहाँ पर कोई भी ऑप्शन आधार सत्यापन का नहीं मिलेगा। उसके बाद में कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस हैं, यहाँ पर आप एक्सेप्ट कर लेंगे। और ये कैप्चा आप देख रहे हैं, यहाँ पर कैप्चा यहाँ पर आपको फिल कर देना है। ठीक है, कैप्चा आपको वही फिल करना है। उसके बाद में यहाँ पर देख सकते हैं कि क्लिक फॉर आधार ऑथेंटिकेशन, इस ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे और ओके के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं this action may take several minute, please be patient, आप ओके के बटन पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर आप लाइव देख सकते हैं कि लिखकर आ चुका है आधार ऑथेंटिकेशन सक्सेस, यानी कि अब सक्सेस हो चुका है। हमारा जो हमने आधार कार्ड को यहाँ पर सत्यापन किया था, वेरिफिकेशन आधार कार्ड का किया था, वो सक्सेसफुल कंप्लीट हो चुका है। एक बार आपको फिर से एक बार यहाँ पर क्या करना है, आपको यहाँ पर क्लिक करना है, अपनी स्कीम को सेलेक्ट करना है, रजिस्ट्रेशन आईडी टाइप करेंगे और रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर टाइप करेंगे, सेंड ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, ओटीपी टाइप करेंगे, ये कैप्चा यहाँ पर टाइप करेंगे, लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारा जो अभी आपने देखा था कि जो हमारा यहाँ पर आधार वेरीफाइड सक्सेसफुली कंप्लीट नहीं था, ठीक है। अब यहाँ पर देख रहे हैं कि हमने दोबारा से लॉगिन कर दिया है और यहाँ पर आधार वेरीफाइड सक्सेसफुल आपको देखने को मिल रहा है।
तो दोस्तों उम्मीद है कि आप इस वीडियो के माध्यम से जो आधार वेरिफिकेशन है, जो भी पेंशन है, उसका आधार वेरिफिकेशन करना सीख गए होंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो पे एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, जिससे हमें मोटिवेशन मिलता है ताकि इस प्रकार का वीडियो हम आपके लिए ला सकें। तो चलिए मिलते हैं नए वीडियो में नए जानकारी के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।